हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पे एक और न्यू अपडेट जो है एचपीयू की तरफ से, यानी कि हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की तरफ से आ चुकी है। तो पहले जो थी टेंटेटिव DATESHEET थी, तो उसमें जो है क्लैश हुए थे आ, कुछ पेपर्स। तो अभी जो है इन्होंने रिवाइज्ड टेंटेटिव DATESHEET जो है अपलोड की है। तो पहले भी मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, वो थी न्यू बैच के लिए, वो भी रिवाइज्ड DATESHEET थी। और ये जो है ध्यान रखना, ये वाली DATESHEET जो है ये OLD BATCH के लिए है, सिर्फ OLD BATCH के लिए, ठीक है। OLD BATCH जिनका भी है उनके लिए यही DATESHEET रहेगी। तो revise tentative datesheet for under graduate classes B A B S C B com first and semester OLD BATCH, ठीक है। यहाँ पे लिखा भी है, कंफ्यूज नहीं होना है आपने। तो OLD BATCH के लिए ये DATESHEET है। Examination under C B C S RUSA to be held अठारह दस दो हज़ार उन्नीस and the final datesheet will be issued on नौ, तो नौ दस दो हज़ार उन्नीस। तो यहाँ पे बोला है कि अ, ये जो है रिवाइज्ड टेंटेटिव DATESHEET है, यानी कि जो पेपर क्लैश हुए होंगे उसमें अभी इन्होंने सुधार कर दिया होगा, उसके बाद ये दूसरी डेट शीट रहने वाली है। तो आप देख लीजिए इस डेट शीट को भी, इसमें कोई क्लैश तो नहीं, फिर से दोबारा से कोई क्लैश नहीं है, अगर होगा तो फिर से आपने बता देना है। तो और जो फाइनल DATESHEET है वो आपकी आएगी नौ अक्टूबर को। तो अभी इसमें देख लीजिए, अगर इसमें कोई क्लैश नहीं है तो ये इसी को जो है फाइनल कर दिया जाएगा। तो OLD BATCH की DATESHEET है, आप देख लीजिए इसको। आज ही थोड़ी देर पहले ही ये, अ, बी, अ, जो यहाँ पे अपडेट है ये आई है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, ये DATESHEET इन्होंने अपलोड की है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो पेपर आपके क्लैश हो रहे थे उन, उनको देख लीजिए और डेट्स भी देख लीजिए, कुछ चेंज तो नहीं किया है इन्होंने। चलिए मैं नेक्स्ट चलता हूँ। और यहाँ पे क्वालिटी अगर अच्छी ना आए, क्लियर ना आए, तो राइट साइड जो है ऊपर कॉर्नर में तीन डॉट्स आपको देखने को मिलेंगे, उसके ऊपर क्लिक करना है और क्वालिटी में जाना है। क्वालिटी में जाने के बाद 480p इसको कर लेना है, ठीक है, 480p या 720p, ठीक है, उसमें बिल्कुल आपको क्लियर दिखेगी ये। और लैंडस्केप मोड में देखना है फ़ोन में, आपको ज़्यादा क्लियर जो है दिखेगी। चलिए नेक्स्ट चलता हूँ, फर्स्ट सेमेस्टर की है ये।
चलिए नेक्स्ट, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अ, दिया होगा, ये देखिए ये लिखा है in it may also be ensure that the as per college record and on the basis of initiated given by students no paper of any of the student of institution has two paper on the same day date and time. In case of any clash of date subject the same be to be assistant registrar on before. ठीक है, तो इन्होंने बोला है कि अगर इस DATESHEET में भी यहाँ पे आपको कोई पेपर लगता है कि क्लैश है, एक ही समय, एक ही आ, समय पे जो है, एक ही डेट में अगर आपका एग्ज़ाम कोई आता है तो आपने जो है बता देना है सात अक्टूबर से पहले पहले। ठीक है, सात अक्टूबर से पहले पहले बता देना है और फिर जो है उसके बाद आपकी DATESHEET जो है फाइनल कर दी जाएगी। तो नौ अक्टूबर को आपकी फाइनल DATESHEET आ जाएगी, उसके बाद कोई भी चेंज इसमें नहीं किया जाएगा। तो आपने, आप देख लो इस DATESHEET को, अगर कोई चेंज, अगर कोई क्लैश आपका हो रहा है पेपर तो आप जो है कॉलेज में बता दो, ठीक है, या फिर इस ईमेल आईडी के ऊपर कर दो, बोल दो। वैसे कॉलेज से हो जाता है, अगर आप कॉलेज में बोलोगे तो वो खुद ब खुद कर देंगे उनको मेल, ठीक है, आपका फिर चेंज हो जाएगा। और यह है थर्ड सेमेस्टर OLD BATCH की DATESHEET। ऊपर आप देख सकते हो थर्ड सेमेस्टर ऊपर लिखा हुआ है old batch end semester examination under CBCS RUSA to be held, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो। And the final DATESHEET will be issued on, यहाँ पे आप देख सकते हो कि नौ अक्टूबर को उन्होंने लिखा है कि फाइनल DATESHEET जो है यहाँ पे अपलोड कर दी जाएगी, इशू कर दी जाएगी। चलिए नेक्स्ट अभी चलता हूँ। टाइम सब कुछ यहाँ पे लिखा है, टाइम कितने से कितने बजे तक है, और आप यहाँ पे सब्जेक्ट देख लेना, अपना कोर्स नंबर देख लेना, यानी कि सब्जेक्ट कोड देख लेना क्या है, कोर्स टाइप देख लेना, और टाइटल ऑफ द कोर्स यानी कि कोर्स का टाइटल क्या है, बुक का क्या नाम है, ठीक है। यहाँ पे टाइटल ऑफ द कोर्स में बुक का नाम होता है, और कोर्स नंबर में जो होता है इसका कोर्स कोड, ठीक है, कोड क्या है इसका, कोड ये ये रहेगा कोर्स नंबर जिसका आप बोलते हो।
सब्जेक्ट कोड बोलते हो जिसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलता हूँ अभी। तो ये OLD BATCH की DATESHEET है, तो आप देख लीजिए अच्छे से इसको। अगर फिर भी इसमें कोई अभी भी कोई क्लैश इसमें होगा तो आपको फिर से कॉलेज में बोलना होगा सात अक्टूबर से पहले पहले। उसके बाद जो है कोई भी DATESHEET चेंज नहीं की जाएगी, क्योंकि नौ अक्टूबर को आपकी फाइनल DATESHEET जो है इशू कर दी जाएगी। उसके बाद कोई भी चेंजेस इसमें नहीं होंगे। तो सात अक्टूबर से पहले पहले अगर कोई क्लैश है देख लो, आज ही, आज चार अक्टूबर है, तो आप बोल देना कॉलेज में जाकर कि हमारे क्लैश हो रहे हैं, फिर आपका वो फिर से वो उनको मेल कर देंगे। चलिए नेक्स्ट चलता हूँ। अभी फिफ्थ सेमेस्टर की रहेगी आगे, ये थर्ड की है। आप इसका स्क्रीनशॉट भी क्लिक कर सकते हो, ध्यान से देख लीजिए। चलिए अब मैं चलता हूँ आपकी फिफ्थ सेमेस्टर की DATESHEET में। तो ये रही फिफ्थ सेमेस्टर की DATESHEET। तो आज चार तारीख है, कल कल भी आप बोल सकते हो कॉलेज में, अभी देख लीजिए, और कल भी आप कॉलेज में बोल सकते हो कि हमारी DATESHEET जो है क्लैश हो रही है, कुछ पेपर्स में क्लैश हो रहे हैं, अगर होते हैं तो ठीक है। क्लैश मीनिंग मीन्स कि अगर आपका जो है सेम डेट और सेम टाइम होगा, जैसे सुबह के टाइम में आपके दो पेपर एक साथ हों तो उसको बोलते हैं क्लैश। ऐसा नहीं होगा कि सुबह में होगा एक एग्ज़ाम और एक जो है शाम के टाइम होगा, तो ऐसे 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 नहीं होगी चेंज, चेंज उसी की होगी जैसे कि एक समय पे और एक ही दिन, ठीक है, दो पेपर एक साथ हों, ठीक है, उसकी चेंज हो जाएगी और बाकियों की नहीं होगी। सुबह शाम होगा पेपर तो उसका कोई चेंज नहीं होगा, वो वैसे ही रहेगा। चलिए नेक्स्ट चलता हूँ। ये देखिए होगा, चलो आगे ये भी देख लीजिए।
और जो डेट शीट होती है इनको सभी में सेंड कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स में, क्योंकि कुछ को पता नहीं चल पाता डेट शीट का, कईयों को नहीं आता निकालने, कुछ तो डाउनलोड कर सकते हैं बट कुछ ऐसे होते हैं स्टूडेंट्स जिनको नहीं आता निकालने, तो उनकी थोड़ी सी हेल्प कर दीजिएगा आप, इस वीडियो को सेंड कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा जो आपके साथ में हैं RUSA OLD BATCH के जितने भी हैं, तो उनके पास इस वीडियो को सेंड सेंड जो है कर दीजिएगा ताकि उनकी थोड़ी सी हेल्प हो सके। ठीक है, वीडियो को शेयर कर देना इसको, RUSA OLD BATCH की डेट शीट वाली को इसको, क्योंकि और इनकी आती हैं दो तीन डेट शीट आती हैं, पहले भी डेट शीट आ चुकी है, वो सोचेंगे कि वही होगी फाइनल वाली, तो कुछ को पता नहीं चल पाता, तो इसके कारण वो फिर एग्ज़ाम देने में उनको प्रॉब्लम होती है। ठीक है, तो उनको जो है अपना सेंड कर देनी है ये, और उनको बोलना है कि इसके बाद एक और आएगी नौ तारीख को। ठीक है, नौ अक्टूबर को फाइनल डेट शीट आएगी, तो वही जो है आपकी फ़ाइनल रहेगी। फिर अगर इसमें कोई चेंज नहीं होता यही फाइनल हो जाएगी, बट इसमें कोई चेंज होगा, जैसे किसी का पेपर क्लैश होगा, तो फिर उसके बाद जो है उसको फिर से जो है चेंज कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की इंपॉर्टेंट अपडेट, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.